Hello guys, last time हमने economic importance of biology part one देखा था। अब पार्ट वन में हमने कुछ क्रॉप्स देखे थे, खरीफ क्रॉप्स या फिर रबी क्रॉप्स। उसमें इकोनॉमिकल इम्पोर्टेंस क्रॉप्स भी देखे थे, cereals, sugar, paper, legume, pulses और वेजिटेबल्स। ये इतने पार्ट्स हमने देखे थे। तो अब पार्ट सेकंड में इसके आगे यानी Fruits, Oil, वुड्स, condiments, ये सब हम इस लेक्चर में देखने वाले देखेंगे। अब Economic Botany में हमने लास्ट पार्ट जो देखा था वेजिटेबल्स, फिफ्थ पॉइंट था, सिक्स पॉइंट होगा Fruits. अब Fruits दो तरह के होंगे, एक ऐसे Fruits होंगे कि जो ओवरी से डेवलप होंगे और दूसरे ऐसे Fruits होंगे कि जो ओवरी से डेवलप ना होके किसी और पार्ट से वो डेवलप हो गए, यानी फ्लेशी पार्ट जो होगा वो कुछ और होगा, ओवरी तो प्रेजेंट होगा लेकिन फ्लेशी पार्ट यानी खाने लायक पार्ट कुछ और होगा। तो जो ओवरी से डेवलप हो गए यानी ओवरी का जो पार्ट होगा वो हम खाएँगे, उन्हें क्या कहेंगे? True Fruits. एग्जाम्पल ये मैंगो। अब मैंगो टोटल फॉर्म हुआ है ओवरी से और अंदर इसका सीड होगा, वो क्या होगा? ओव्यूल। तो ये जो आउटर पार्ट है जो हम खाएँगे ये क्या है? ओवरी, तो इसे कहेंगे ट्रू Fruits. लेकिन फॉल्स फ्रूट में क्या होगा कि सीड जो है ये बाहर रहेगा, यानी ओव्यूल्स या फिर ओवरी जो है ये बाहर डेवलप होगा। और ये जो है ये क्या है? थैलामस, कैशू नट्स जो है ये थैलामस, इस, इस टाइप के Fruits को क्या कहेंगे? False fruit, developed other than ovary, ovary छोड़ के डेवलप होगा अदर पार्ट से। अब Fruits में अगर देखा जाए तो 96% ऑफ वाटर होगा मोस्टली Fruits में। अब वाटर जो होगा उसमें मोस्टली मिनरल्स और विटामिन्स मिक्स होंगे। इसमें बनाना या फिर डेट्स, ये इसमें सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट कंटेंट होगा, यानी एनर्जेटिक पार्ट इसमें ज़्यादा होगा। तो बोलते हैं ना कि जिम जाने से पहले बनाना खाना चाहिए तो एनर्जी बहुत ज़्यादा मिलती है, या फिर सुबह उठने से पहले, सुबह उठने के बाद डेट्स खाना चाहिए, तो ये क्या करेगा, अपने बॉडी को एनर्जेटिक रखेगा। बनाना, डेट्स और साइट्रस ये मोस्टली इंडिया से ही पाए जाएँगे, यानी इनका नेटिव जो होगा वो इंडिया ही होगा। <clears throat> अब ये जो Fruits है बनाना, डेट्स या फिर साइट्रस, ये दो फैमिली से बिलोंग करेगी, एक तो रोजासिया या फिर रूटासिया। रोजासिया मतलब ऐसे फ्लावर बेयरिंग फैमिलीज होंगे, छोटे छोटे फ्लावर होंगे, रोज लाइक, या फिर रूटासिया, इनमें फ्लावर तो डेवलप होगा लेकिन इनमें बहुत ज़्यादा सुगंध प्रेजेंट होगा। एग्जाम्पल साइट्रस, साइट्रस का अगर फ्लावर देखा तो इसमें सुगंध होता है, सुगंध होता है मतलब ये अट्रैक्ट करेगा इंसेक्ट्स को पॉलिनेशन के लिए।
तो मोस्टली आंवला, सैफरॉन मतलब केसर, ये इनमें मोस्टली सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाएगा जो ड्राइड स्टिग्मा से लेंगे। सैफरॉन जो है ये क्या है, ड्राइड स्टिग्मा। ये जो कंटेंट है ये इनमें क्या है, mostly 96% percent of water present है। अब ऐसे ही Fruits के अगर कंपार्टमेंट किए जाए तो Fruits टाइप्स कौन से होंगे या फिर इन Fruits में एडिबल पार्ट कौन सा होगा, यानी खाने लायक पार्ट कौन सा होगा। अगर एक छोटा सा पार्ट देखा जाए, अगर समझे ये Fruits है, ये जो है ये पार्ट Fruits है। अब इसमें जो आउटर कवरिंग है ये क्या है, मेसोकार्प, सॉरी मिडल कवरिंग जो है ये क्या है, मेसोकार्प, आउटर कवरिंग एक्टोकार्प और मिडल इनर कवरिंग एंडोकार्प, यानी एक्सोकार्प, मेसोकार्प या फिर एंडोकार्प। एक्सोकार्प आउटर कवरिंग होगा, मेसोपार्क मेसोकार्प मिडल कवरिंग और एंडोकार्प इनर कवरिंग होगा। ये Fruits के कुछ सेक्शंस होंगे, पार्ट्स होंगे, और इसके अंदर अगर सीड होगा तो इसे क्या कहेंगे, कैरनेल। अंदर अगर सीड हुआ तो इसे कैरनेल कहेंगे। ये एक टेंटेटिवली हमने फिगर बनाया। तो देखते अभी अभी अगर एप्पल लिया, एप्पल या फिर पियर, तो इन्हें पोम फ्रूट कहा जाएगा। अब पोम फ्रूट मतलब ये फ्रूट ओवरी से डेवलप नहीं होगा, ये फ्रूट थैलामस से डेवलप होगा, यानी खाने लायक पार्ट क्या होगा, थैलामस। इनमें खाने लायक पार्ट क्या होगा, थैलामस, ये पार्ट खाने लायक होगा। तो इसके अंदर जो फ्रूट सीड्स प्रेजेंट होंगे, सीड के आउटर एक कवरिंग होगा, यानी ऐसा सीड के आउटर एक कवरिंग प्रेजेंट होगा। ये क्या होगा, ओवरी, यानी थैलामस टोटली कवर अप कर लेगा ओवरी को। बनाना बेरी, यानी उसमें कोई सीड नहीं होगा, पूरा पिच पिचा होगा, पूरा खा लेंगे। मेसोकार्प और एंडोकार्प ये हम इस फ्रूट का खा सकते, एक्सोकार्प फेंक देंगे। कस्टर्ड एप्पल ये भी बेरीज होगा, fleshy peri pericarp and of individual berry. Cashew nut hard होगा, नट लाइक पार्ट। स्टॉक और कॉटिलिडॉन हम खाएंगे। जो ये देखा था ये क्या है, स्टॉक और कॉटिलिडॉन, ये जो है ये कॉटिलिडॉन से। कोकोनट ड्रूप फ्रूट, यहाँ पे कोकोनट और मैंगो ये दोनों को ड्रूप फ्रूट दिया। ड्रूप फ्रूट मतलब ये अंदर से हार्ड होंगे, ये क्या होंगे, अंदर से हार्ड हो गए। जो अगर कोकोनट देखा, कोकोनट में जो एक्सोकार्प होगा, एक्सोकार्प अब्सेंट होगा, जो हेरी पार्ट होगा वो क्या होगा, मेसोकार्प। हेरी पार्ट जो होगा वो क्या होगा, मेसोकार्प। और एंडोकार्प जो अंदर का जो वाइटिश पार्ट रहता है उसके ऊपर जो एक कवरिंग होता है, कोकोनट, कोकोनट देखा है ना, उसके ऊपर एक कवरिंग होता है ब्राउन कलर का, तो वो जो कवरिंग है वो क्या होगा, एंडोकार्प, और उसके अंदर जो वाइट है वो क्या होगा, सीड। जो वाइट है वो पूरा एक सीड मटेरियल प्रेजेंट होगा उसमें। और मैंगो के बारे में, मैंगो का स्ट्रक्चर ऐसा होगा। इसमें ग्रेप्स, ये भी बेरी दिया है, इसमें पेरिकार्प या फिर प्लासेंटा हम खा सकते। कुकुम्बर, ये पेपो फ्रूट है, पेपो फ्रूट, पेपो फ्रूट में हम मेजोकार्प, एंडोकार्प और प्लासेंटा ये तीनों आइटम खा सकते। मेजोकार्प, अब ये कुकुम्बर है, कुकुम्बर में मेजोकार्प ये खाएँगे। जो सीड प्रेजेंट है, सीड अटैच जिस, ये जो सीड होगा, सीड अटैच जिस पार्ट को हुआ है उसे क्या कहेंगे, प्लासेंटा, यानी ये भी हम क्या करेंगे, खा लेंगे। तो इसमें क्या होगा, हम आउटर जो पार्ट है कभी निकाल देंगे तो एक्सोकार्प है ये नहीं खाएँगे, मेजोकार्प और एंडोकार्प या फिर प्ला प्लासेंटा, ये सारी चीज़ें हम खा सकते हैं। Lady finger, lady finger capsule होगा, पेरिकार्प और सीड हम खा सकते हैं। इसमें लेमन और ऑरेंज, हेस्पेरिडियम, हेस्पेरिडियम मतलब ये जो ये कंपार्टमेंट्स हो गए इसके अंदर, अगर लेमन को ब्रेक किया तो लेमन के अंदर कंपार्टमेंट्स हो गए और उसमें जूसी पार्ट भरा होगा, पल्प भी कहेंगे उसको, उसे क्या कहेंगे, पाल्प, जो छोटे छोटे सेगमेंट में जूस भरा होगा उसे क्या कहेंगे, हेस्पेरिडियन। और क्या है, बीन, पी और बीन, ये लेग्यूम्स होंगे यानी सीड होंगे, सीड के अंदर होंगे। पाइनएप्पल ये सेरोसिस फ्रूट होगा, ब्रैक्ट, पेरियंथ और रिसेप्टेकल हम ये खाएँगे। अब सेरोसिस, सेरोसिस मतलब ये भी एक प्लासेंटा ही होगा, यानी पाइनएप्पल देखा, पाइनएप्पल कैसा होगा, ये आउटर होगा, ऊपर कांटे कांटे होंगे, तो कांटे कांटे जो होंगे ये क्या होगा, ये आउटर कवरिंग होगा, ये तो खा, ये तो निकाल लेंगे हम, लेकिन ये डेवलप होगा ब्रैक्ट से। अब ये जो ब्रैक्ट है, पेरियांथ, पेरियांथ मतलब ये अंदर का पार्ट, अंदर का पूरा पार्ट क्या होगा, पेरियांथ और स्टॉक, और ऊपर क्या रहेगा इसका, प्रोटेक्टिव कवरिंग यानी रिसेप्टेकल। तो ये आउटर कवरिंग निकाल लेंगे, सिर्फ इनर पार्ट जो है ये हम खाएँगे। इनर पार्ट में कैसा होगा, ये ऐसे इनर पार्ट में प्रेजेंट होगा। तो ये सारे क्या होंगे, एम्ब्रियोज, कॉटिलिडॉन्स या फिर सॉरी ब्रैक्ट, पेरियांथ या फिर रिसेप्टेकल, ये हम खा सकते हैं इसमें।
या फिर वीट राइस, ये क्या है? कॉरेप्सिस। कॉरेप्सिस मतलब एंटायर फ्रूट हम खाएँगे विथ कॉटिलिडॉन्स। ये वाले Fruits, ये क्या है? ये टोटली नट लाइक Fruits है, ये हम डायरेक्टली खा सकते हैं। खा सकते हैं मतलब डायरेक्टली नहीं खा सकते, इनको ग्राइंड करके अभी खाया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे तो Oil एंड Fats, इसमें दो तरह के ऑयल्स होंगे, इसेंशियल Oil और Fats Oil. इसेंशियल Oil में कुछ ऐसे ऑयल्स होंगे कि जो सुगंध मारेंगे, एरोमा डेवलप करेंगे। एरोमा डेवलप करेंगे मतलब वो होलाटाइल होंगे। होलाटाइल मतलब अगर ऐसे रख दिया तो उसके इफरवेसेंस फॉर्म हो गए और वो उसका सुगंध एनवायरनमेंट में फैल जाएगा। अगर एरोमा डेवलप कर रहा है तो इसमें मोस्टली टर्पिन्स, सल्फरेटेड ऑयल्स या फिर ऑक्सीजनेटेड ऑयल्स प्रेजेंट होंगे। ये मोस्टली इफरवेसेंस डेवलप करने के लिए होगा या फिर सुगंध डेवलप करने के लिए होगा। जब भी सुगंध डेवलप होगा तो ये जो सुगंध है ये अट्रैक्ट करेगा इंसेक्ट्स को, और इंसेक्ट्स ये सबसे बड़ा ग्रुप होगा पॉलिने पॉलिनेशन करने का, यानी एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर पे शिफ्ट करना एंथर को, पोलन ग्रेन्स को, पोलन ग्रेन्स को एक फ्लावर से दूसरे फ्लावर में शिफ्ट करना ये इंसेक्ट करेगा। ये इंसेक्ट अट्रैक्ट होगा with the help of aroma aroma और एरोमा डेवलप करेगा फ्लावर, क्योंकि उसमें डिफरेंट टाइप के ऑयल्स प्रेजेंट होगी। अब फैटी ऑयल्स, फैटी ऑयल्स में तीन कैटेगरीज किया है, नॉन ड्राइंग, ड्राइंग और सेमी ड्राइंग। अगर ऑयल्स को ऐसे ही रखा तो उसका जो थिकनेस है वो अगर कम हो गया तो वो क्या होगा, ड्राइंग ऑयल्स, सूखता जा रहा है, उसका थिकनेस बढ़ रहा है, उसका थिकनेस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, उसका कंटेंट जो है वो निकल रहा है, उसका थिकनेस बढ़ रहा है। अगर थिकनेस ना कम हुआ ना बढ़ा तो वो क्या होगा, नॉन ड्राइंग Oil. या फिर उसका थिकनेस थोड़ा सा कम हुआ तो उसे क्या कहेंगे, semi drying oil. Mostly fats ये सेमी सॉलिड होगा रूम टेम्परेचर पे। अब सेमी सॉलिड होगा तो मोस्टली इससे हम यूज करेंगे सोप्स या फिर कैंडल्स में। कैंडल्स भी क्या होंगे, रूम टेम्परेचर पे सॉलिड फॉर्म करेंगे, लेकिन हीट देने के बाद वो क्या होंगे, लिक्विड फॉर्म में डेवलप होना शुरू होगा। ये जो यहाँ पे सारे दिया है, यह castor seed, jatropha, sesame, safflower, sunflower, soybean, ये जो मस्टर्ड, ये जो सारे सीड्स दिए, ये सीड से हम ऑयल्स निकाल सकते हैं।
नेक्स्ट अगर देखें तो Wood. अब Wood, Wood किसे कहेंगे? Wood कहेंगे सेकेंडरी जाइलेम को। सेकेंडरी जाइलेम, अगर ये पूरा सेक्शन होगा तो सेक्शन में मोस्टली अंदर क्या होंगे, अंदर वस्कुलर बंडल्स होंगे। जैसे वस्कुलर बंडल्स बढ़ते जाएँगे इसके जाइलेम्स भी क्या होंगे, बढ़ते जाएँगे। जो जाइलेम्स बढ़ेंगे तो ये जो बढ़ने वाले जाइलेम्स है ये, ये क्या होगा, Wood, ये पार्ट होगा Wood. इसे क्या कहेंगे, secondary growth. Secondary growth develop करेगा cambium. Without cambium secondary growth develop नहीं हो सकता। अगर देखेंगे क्रिकेट बैट्स, अगर क्रिकेट बैट्स किसी Wood से बनाया जाता है तो वो होगा सैलिक्स अल्बा, ये वाला Wood हार्ड होगा सैलिक्स अल्बा। मैचस्टिक या फिर मैच बॉक्स ये जो बनाए जाएँगे या ये बोसलिया सेरेटे इस पेड़ से बनाए जाएँगे, या सालमालिया मालाबेरिका ये जो पेड़ है इससे मैचस्टिक्स बनाए जाएँगे। Hockey sticks, tennis, badminton rackets, cricket stumps ये जो बनाए जाएँगे ये मोरुस अल्बा से बनाए जाएँगे। मोरुस अल्बा ये वाला मलबरी का एक वैरायटीज होगा मोरुस अल्बा। पेंसिल जो बनाए जाएँगे वो अडीना कॉर्डिफोलिया या फिर जूनिपर स्पेसिस इन पेड़ से बनाए जाएँगे। मोस्टली जिम्नोस्पर्म में जो Wood प्रेजेंट होगा वो Wood होगा सॉफ्ट Wood, उसे क्या कहेंगे, सॉफ्ट Wood. उसमें जाइलेम और फ्लोएम बहुत ज़्यादा वाटर कंटेंट सक करेंगे और उसकी वजह से क्या होगा, वो Wood <coughs> सॉफ्ट बनेगा। ठीक, नेक्स्ट अगर Spices एंड condiments, Spices मतलब तीखा पार्ट जो हम सब्जी में यूज करते। अब देखेंगे it hard parts of plants use in pulverise state of flavour. ये क्या करेगा, different type of flavours develop करेगा। हार्ड पार्ट होगा और डिफरेंट टाइप के फ्लेवर्स ये डेवलप करेगा। It can be obtain from different parts of plants. हम इन्हें ले सकते डिफरेंट पार्ट्स ऑफ प्लांट से। प्लांट्स होंगे उनके कुछ लीव्स यूज कर सकते, Fruits या फिर फ्लावर्स भी यूज कर सकते। इसमें ड्राइड राइजोम, ड्राइड राइजोम मतलब सूखा हुआ रूट्स, अगर वो लेंगे तो जिंजर ये यूज़ कर सकते, या फिर टर्मरिक यानी हळद भी बोलते, हल्दी, टर्मरिक या फिर जिंजर ये यूज़ कर सकते हैं। ड्राई स्टिग्मा और फ्लावर, फ्लावर का ड्राई स्टिग्मा, ये क्लोव होगा, क्लोव ये वाला, ये क्लोव, ऐसे क्लोव दिखेंगे जब फ्रेश हो गए तो, सूखने के बाद ये वाइट, सॉरी ब्लैक हो जाएँगे। या फिर सैफरॉन, ये क्या होगा, केसर, ये क्या होगा, केसर, सैफरॉन मतलब केसर, ये वाला, ये भी क्या होगा, ड्राइड स्टिग्मा। अगर Fruits देखा जाए, ब्लैक पीपर, कोरिएंडर या फिर फेनल यानी सौंफ, सौंफ जो खाते, ये क्या होंगे? Fruits होंगे। लीव्स, लीव्स में मिंट मतलब पुदीना या फिर पेपरमिंट, ये वाला पुदीना या फिर पेपरमिंट या फिर सीड, कार्डामोम इलायची या फिर फेनुग्रिक यानी मेथी, मेथी वाला ये कड़वा, इसे मेथी की सब्जी जो बोलते हैं वो आ सकती है अगर मिट्टी में लगाया तो। यानी ये जो सारे पार्ट्स हैं, ये सारे पार्ट्स हम यूज़ करेंगे Spices और condiments में। इनसे क्या होगा, डिफरेंट टाइप के फ्लेवर्स हम खाने में ला सकते हैं। अगर कुछ प्रॉब्लम होगा Fruits, Oils, Fats, Woods, Spices या फिर condiments में, तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर टोटल वीडियोस देखने तो इस लिंक पे आप विजिट कर सकते हो। नेक्स्ट लेक्चर होगा मेडिसिनल प्लांट्स पे। मेडिसिनल प्लांट्स ये भी एक Economical Botany का एक पार्ट होगा। Thank you and all the best.